आज का DICTATION सत्तर शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। भले ही दो साल से देश में बच्चों की परीक्षाएँ स्थगित हो रही हैं, लेकिन आज से देश के अधिकांश हिस्सों में बड़ों की परीक्षा एक बार फिर शुरू होने जा रही है। यह परीक्षा है अनलॉक के बीच अपनों को लक्ष्मण रेखा में बांधे रखने की। तमाम राज्य सरकारें लॉकडाउन में कुछ ढील देकर चरणबद्ध तरीके से आर्थिक गतिविधियाँ शुरू करने जा रही हैं, ताकि मानव जीवन वापस पटरी पर आ सके। कोरोना की पहली लहर के कमजोर पड़ते ही हमने संयम के बजाय शादी ब्याह, कुंभ मेला तथा सैर सपाटे को तो राजनीतिक दलों ने भी कोरोना प्रोटोकॉल को परे रखते हुए चुनाव प्रचार तथा रैलियों की तरजीह दी थी। सरकारों ने भी जैसे अपनी नजरें कोरोना से पूरी तरह से हटा ली थीं, जिसका नतीजा आज देश भुगत रहा है तथा हमें लंबे लॉकडाउन के दौर से गुजरना पड़ रहा है। कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है। हाँ, ये पहले के मुकाबले कमजोर जरूर पड़ा है। हमने बीते डेढ़ दो महीनों में जिस मजबूत इच्छा शक्ति के साथ कोरोना की लहर का सामना किया है, उसी का नतीजा है कि कोरोना की दूसरी लहर अब कमजोर पड़ी है।
लेकिन अभी यह लड़ाई खत्म नहीं हुई है। अभी यह लड़ाई लंबी चलने वाली है और हमें अब दोगुनी ताकत व मजबूत इरादों के साथ इसका सामना करना है। हमें समझना होगा कि लॉकडाउन में जो ढील दी जा रही है, उसका मकसद केवल हमारी बिगड़ी हुई अर्थव्यवस्था को वापस पटरी पर लाना है। हमें इस ढील का नाजायज़ फ़ायदा न उठाकर इसका सम्मान करना होगा। कोरोना की दूसरी लहर ने हमें सिखा दिया है कि सब कुछ सरकारों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता। सरकार सिर्फ एक सिस्टम है, जिसका हम भी एक हिस्सा हैं। हमारी जिम्मेदारियाँ पहले से बहुत बढ़ गई हैं। उनका निर्वहन करते हुए यह भी सुनिश्चित करना होगा कि जो गलतियाँ हमने पहले की, अब उन्हें नहीं दोहराएँगे। सरकारों को भी कोरोना की दूसरी लहर से सबक लेना चाहिए तथा उन गलतियों को नहीं दोहराना चाहिए जो उसने कोरोना की पहली लहर के धीमा पड़ने पर की थी। केंद्र तथा राज्य सरकारों को मिलकर रणनीति बनानी चाहिए तथा सुनिश्चित करना चाहिए कि कोरोना की तीसरी लहर का सामना देश को न करना पड़े। सरकारों का जोर इस समय।
सबसे अधिक वैक्सीनेशन पर होना चाहिए। राजनीतिक दलों को भी राजनीति से ऊपर उठकर राष्ट्रनीति पर जोर देना चाहिए। यदि सरकारें, तमाम राजनीतिक दल तथा देश की जनता अपनी पिछली गलतियों से सीखकर आगे बढ़ें तथा कोरोना प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन करें तो कोरोना पर पूरी तरह से काबू पाया जा सकता है तथा लॉकडाउन के इस दौर से देश को पूरी तरह मुक्ति भी मिल सकती है। समाप्त।